इंडियन चेंबर ओफ कॉमर्स एंड इंडरस्ट्री एलेक्स एमी और दिली उनिवर्सिटी की तरफ से म.य.य फाइनेंशिल इंडिपेंडेंस बूट कैम्प का आयोजन किया गया इस कैम्प में एलेक्स एमी की फाउंडर प्रिती राठी गुपता और अनन्या फाउंडेशन की सीई-ओ डॉक्टर अर्चना सिंग ने महिलाओं को आत्म निर्भर बनाने पर फोकस किया जोर दिया वहें उन्होंने कहा कि महिलाओं को कमजोर समझा जाता है लेकिन महिलाओं आज के वक्त में बहुत आगे हैं मैं आकरश्रीका शर्मा यूटिन कम्मूनिटी एंपावर्मेंट कांसिल से वुमन इंडियन चेंबर अफ कॉमर्स इंडस्ट्री का एक कांसिल है वाई सीची उसकी प्रेसिदेंट हूं दिल्ली स्टेट से यह जो प्रोग्राम है मैंने फाइनेंशल इंडिपेंडेंस और लिटरिसी के लिए कराया है इंडिपेंडेंस स्वतंत्रता कोई भी औरत जिसको अपनी स्वतंत्रता पैसों की स्वतंत्रता आर्थेक वित्य स्वतंत्रता चाहिए उन रोगों के लिए कराया है जिससे वो आएं और वो यहां से आके कुछ सीखें, कुछ ना कुछ सीखें, जैसे कोई महिला घर में काम भी करती है, उसके लिए कभी कबार होता है कि वो 100 रुपे भी नहीं बचा पाती है, तो यहां इस event से मेरा मकसद यही था, कि वो जो महिला, एक housewife भी अगर यहां आएगी, और वो event से और एक बात बताना चाहते हैं कि हम sanitation, hygiene पे, स्वच्छता पे बात करेंगे, एक भारती है नारी के लिए, जहां पे इतनी ज़्यादा संक्या है लोगों की, मर्दों की, नारी की, सबकी इतनी संक्या है, वहां पे sanitation and hygiene, मतलब स्वच्छता का कितना, कितना role play है, कितना हमा इतनी स्वच्छता के लिए 10-12 दिन कम से कम लग जाता है और उनका खर्चा भी लग जाता है, ऐसी बहुत सी महिलाएं हैं जो यह खर्चा नहीं कर सकती, तो इस प्रोग्राम से वह आर्थिक स्थिति को समझने के लिए और आर्थिक स्थिति को आगे ले जाने के लिए उसक बोड़ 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 थे सिंगे इवेंट